राश्पति शीरामनात कोविंद आज बारवें प्ली ट्रिव्यू का निरिक्षन कर रहे हैं अवलोकन कर रहे हैं भारतिये नौसेना की सामरिक शक्ती तैयारी उन्नत टक्नीक की भी उन्हें जानकारी हो रही है और हम सभी देश्वासियों के लिए बेहद गर्व और गौरव का अवसर मानेनी राश्पति शीरामनात कोविंद राश्ट्री की प्रथम महिला श्रीमती सविता कोविंद प्रथम पंक्ति में विराजबान और उनके ठीक मायोर रक्षामंत्री शीराजनात सिंग और नौसेना प्रमुक मौजूद हैं एड्मिरल आर हरी कुमार और प्रे आप पहुंची है जब हमें स्तराक कॉलम के पहले पोथ के दर्शन हो रहे हैं रन्स सुमत्रा व्यवर्स वीवर्स ayna ऐसे लिवश्य करती ले अटर्व टार्ष टर्व विवाइ इस वॉट ट्यवट इस यॉट फॉट अट चाहिए व ले टवीविश व्यूप पर शॉट्यव र यॉट्ट टॉ टॉटर्व बॉटॉ यॉटिवब टॉट्यव ए इस त्री जेज और अब ये तस्वीरे मिल रही है यहां तीन मौस्टो पर मुस्तली से तैनात कैड़ेट्स देखे जा सकते हैं यह पोट पुरी दुनिया में कहीं भी संचालन करने की शमता रखता है कमान अधिकारी हैं कमानर प्रवीन कुमार PNU2 मोचेलों टीैppen इंज थे जाराइण काफिक्त लिंपर मेंगा क्या यो सार्ग कि अलिवा अिस्थीन ट्रटाइण ज्या मिल्डकी डंपरेंग आर्यदधन की सवर्लट। Organization and it carries at least 18 seats you can actually see the sales and also the smart carrots iris taremani is commanded by commander प्सिर, गुमार आबटी में ए मनों ए सुट्पर्ण अच्टिण्ड करेक्ट्ट सा स्वीषि इस नमन एक बेंक das呢 इस जब आव осkell कि एमान शी डेहे लिएटेंड कैणी और केप्या सीश्ट करेंडू Although the cadets on board Tarangini learn the initial sea legs and the seamanship drills. एनस्तार्गनी, has gone around the globe many times, विजिटिंग मनी पोट्स और टेकिंग गड़ेट्स एक्सपोजर तो दी वर्ल्स सीफेरिंग एंड ट्रेडिशनल स्कुल्चर्स अफ अधर कंट्री इनस तरंगिनी जस पे अथारा नौसायनिक सेलर्स तैनाथ हैं और खास बात यह है कि पूरी दुनिया में कहीं भी संचाल की शम्ता आइनस तरंगिनी के पास है और राश्पती को तीन जय के साथ उन्होंने सलामी दी और खास बात यह है कि आइनस तरंगिनी अपनी बहूं की शम्ता के लिए जाना जाता है राश्पती बहुदे ने सलामी जवाब दिया आइनस जोती के नाम से अधर अलफा फाइव एट आइनस जोती विशाका पटनम में स्थित्त समुद्र में बेड़े के पोतों की स्थरता और दक्षता सुनिश्चत करने वारे पूर्वी बेड़े की जीवन रेखा है आइनस जोती कैटन M.B.DAS हरती नुषेना को जोती के कमान अधिकारी है और इस पॉर्स मुल्टिप्लियर के बहुकारी है सशस्त्र सेनाओ की खास्तों पर हरती नुषेना की अधर करते हैं इनस जोती इनस जोती पनेट अल्फा दिए ल्फा बहुत्त करते हैं इनस जोती योड्योर्व स्क्रीजेशे इनस जोती इनसे अपनेश्ट अधिका पत्नम् आएनिस जोती इस कमांदेट बाय कैप्टन M.B. Das. करेंगे राश्पति महोड़े और आयने सुदर्शनी हम देख सकते हैं अपने स्कीन पर प्रिष्टभुरु में विशाक्ना पट्टम शेहर की अठ्टालिकाएं और विशेश तोर पर जो पूर्थ हैं उनमें कैमरा इंस्टॉल किये गए हैं जहां से यह भी देख सकते हैं कि माननी राश्पति महोड़े को ना उनका तीव जय के साथ उनका जय गोश्य वहे हैं अपने निष्ठा उनके प्रती रधर्शित कर भहे हैं Three Jais from the second of the Tarangani class vessel is INS Sudarshini on your screens viewers Along with Tarangani the sail training ships provide cadets a closer understanding of the elements of weather This is something which enhance their overall proficiency in seamanship and shipman the honorable president there Sudarshini is right on your screens INS Sudarshini commanded by commander Shrikanth Vinobal Iainess Sudarshini की बेहत्वरीन तस्वीरें, romance से भर देने वाली तस्वीरें हमारे नौस्तैनिकों की ख्रमता का शांदार प्रदर्शन और ये आश्वस्त करती हुई कि हमादरी हमारी समुद्री सीमाएं पूरी तरह से सुरक्षत हैं और हम क्यान से अपने खरों में बैठ सकते हैं राश्पती महोदे ने तीम जय और सलामी का जवाब देते हुए आईने सुदर्शनी और लंगा डाले हुए तमाम जहाज अपनी स्थदी को बदलते हुए सभालते हुए राश्पती महोदे का ये यौट की ये तस्वीरे मन को मोहने वाली ये तस्वीरे बंगाल की खाड़ी से ये सीधी तस्वीरे आप तक पहुँच रही है और अब हम इंतजार कर रहे हैं अगले पोट का जो प्रेज़ेंट यौट अब पहुचता हुआ आईनेस कुठार तक पहुचेगा और इससे पहले हम देख रहे हैं लगातार राश्पती महोदे को तीन जय के साथ सलामी देते हुए हमारे नौसैनी किशसे हैं ट्यक्टेग ट्सक्राश्ण के लिफ ऱ्ट्यक्त पूट्स कर तूंबलड़ को तूंच किशस on port side or left side of the ship and the starboard side or the right side of the ship. दुश्मन के पंडुबियों पे भी नजर रख सकते हैं उनकी हरकतों पर भी नजर रख सकते हैं और मुझे याद आता है 1971 का भारत पाकिस्तान युद्ध जब बंगाल की इसी ठाड़ी में जब पाकिस्तान की एक पंडुबी पेनिस खाजी यहाँ पे दुस्साहस करने के इर कर दिया वो गौरब मैपल बार बार याद आता है और नौसेना अपनी उसी क्षमताओं को न सिर्फ दिन मा दिन बढ़ाती जा रही है बलकि अब उसमें आत्म निर्भरता का भी एक आयाम बहत महतुपों हो रहा है And it's worth mentioning here, the President's Review is having the combination of ships not only from the Indian Navy but also from PostGuard and ships from the Ministry of Earth Sciences, INS Kulish on your screens Full maritime prowess and might on display, 12th President's Fleet Review Ships from Navy, we were telling our viewers from Coast Guard Participating in this edition And each ship dressed in full regalia And now President Yacht is passing by Sagar Anweshika As the name is, Sagar, Samudra, Anweshan, Khoj and Prithvi Vigyan Mantra Lahadwaravatarit किया गया ये पोथ है जो आत्मरबर भारत का एक प्रत्यक्ष उधारण है Sagar Anweshika की कपान समाली है, Captain Vinod ne Kolkata में निर्मित, Sagar Anweshika, National Institute of Ocean Technology द्वारा संचान होते After INS Kulish, viewers Sagar Anweshika on your streets A Ministry of Earth Sciences vessel Sagar Anweshika is another testament of Atmanirbhar Bharat The coastal research vessel Sagar Anweshika is operated by the National Institute of Ocean Technology और ये विहंगम द्रश्य, रोमान्चक द्रश्य, बंगाल की खाड़ी का ये विशेश द्रश्य आप तक पहुंच रहे हैं हेलिकॉर्टर पे मौजूद हमारे कैमरामेन के द्वारा और उसी तस्वीरें आप तक वो उस प्रेजिडेंट कॉलम की जो चार पंक्तियों में तैनात हैं और अपनी शमताओं को सामने रखते हुए चाहे वो खोज, समुद्री खोज की कोशिश हो चाहे वो नए चैनल्स और तमाम जो सागर की गहराईयों में मौजूद जो तमाम शमताएं हैं, जो खनीच पदार्थ हैं, जो संसाधन हैं उसकी खोज हो तमाम हमारे चाहे विज्ञान मंत्राले या फिर शिपिंग मंत्राले तमाम जो हमारी मैरिटाइम शमता है उसका प्रदर्शन करते हुए और अब आपके इंटेलिशन स्क्रीन पर आइनेस्ट जमुना, आइनेस्ट जमुना पैनेट नमबर जूलिएट वन सिक्स कोची के एक संधायक सर्वेक्षन पोत है इन पोतों को गार्डन रिच शिप बिल्डर्स और इंग्जेनियस द्वारा कोलकाता में निर्मित किया गया है आइनेस्ट जमुना के कमान अधिकारी हैं कैप्टन वाईवी रामकृषना, पैनेट नमबर जूलिएट वन सिक्स अफर सागर अवेशिका ओन यूर स्क्रींस इन जमुना क्टन य वी रामकृषना इन जमुना इज ए संधायक्रास वे बेसल और आप के तलिविजन व्क्रीन पर इस जी आस वरत ICGS वरत पैनेट नमबर चार्ली गोल्फ 4-0 है ये विक्रम शेणी का ओफ्शोर पेट्रोल वेसल ICGS वरत वरतवान में पारादीप में इस्थित है और इसके कमान अधिकारी हैं DIG, Pintu Big ICGS वरत पैनेट नमबर चार्ली गोल्फ 4-0 अधिक्रम क्री ल्हाथ ऑफ्शोर प्रोल शेख एर्फ शेछ वरत पैनेट इसके और प्रड़ीः है ICि वरत इस फ्मांबिय दिज वीद विन्टू बेग प्रेसिडेंट यॉट बारवें लेट रिव्यू शान से आगे बढ़ता हुआ जिसकर लहराता हुआ हमारा प्यारा तिरंगा समस्त देशवाशियों के लिए पेहत गर्व और गवर्व का अवसर पहुंच रहे हैं और आएनेस जो भारती तटरक्षक बल का जहाज है आईसी जीएस शौनक पैनेट नमबर चारली गॉल्फ वन फाइव और उसके पीछे आएनेस सतलज का आगमन होता हुआ ये जंगी जहाज भारती नोसेना की भारती तटरक्षक बल की उर्च से आते हैं साथी भारती जहाज राने निगम के जहाज भी आज के इस प्रेस्डेंट प्रेट रिव्यों में शामिल है और प्रिफ्वी ज्यान मंत्राले का सागर अन्वेशिका जिसका अबलू कर प्रेस्डेंट यॉट द्वारा किया गया कुछी देर पहले 7516 किलो मेटर की लंबी तटरेखा है भारती और उस तटरेखा की रक्षा उसे चाक चौबंद रखने मुस्तैद रखने और उसकी सुरक्षा का दैत्व समाला है हमारी गौरव शाली नौसेना ने रक्षा मंत्रीशी राजनाज सिंग प्रेस्डेंट यॉ यॉट पहले चरण में एक के बाद एक जंगी जहाजों के समक से गुजरते हुए और ये भारती जहाज राणी निगम का जहाज SCI साबरमती इस समय प्रेस्डेंट यॉट के सामने भारती जहाज राणी निगम जिसका मुख्यदायत्व है सप्लाई जो करना और जो चीजों की अवश्चकता है उने पहुचाना पहली पंक्ति का अंतिम पोथ SCI साबरमती अब तटी ये आपूरती पोथ है जिसकी कमान समारी है सब्सक्राइब के एक वजे सिग्ट पूर फी ये सिगाज शेने के अवहाज आप शेई शेने से आपिड और मंजे मुख लगजार्टा सब्सक्राइब कापटन पोथ श शेए नियुक शबिभार फोटी आ पर प्रेस्ट उडद की खाडी को जीता हुता हुआ आग परता आपके टेलिवेजिन स्क्रीम पर आइनेस सर्वेक्षण जैसा के दांस पर जबता है कि ये तमाम तरहा की जो सागर में बौजूद अमारे संसादन हैं ये कोच्ची में कमिशन किया जाने वाला और आधारित होने वाले नवींतन संधायक श्रेणी का सर्वेक्षण पोथ है और आइनेस सर्वेक्षण के दांस अधिकारी है Captain G.A. Matthew प्रेस्डेट्ट फ्रीट रिव्यू में पहले चरण का अब समापन हु रहा है और हम देख सकते हैं कि हेलिकॉप्टर के शॉट्स आप तक लगातार नियमित अंतराल पर पहुंच रहे हैं जो एक विहंगम दृष्य प्रस्तुत करते हैं सागर की दूर-दूर शितिस तक पह का हिस्सा बन रहे हैं और गौरवानवित महसूस कर रहे हैं अपने बीच सशस्त्र सेनाओं के सरवुच कमांडर देश की राश्टपती शीरामनात को विंद को पाकर जैसा कि थोड़े देर पहले शिविंद जी ने बताया कि ये समंद्र उपर से बहत शांत लगता है लेकि उस चुनोती का सामना करते हुए प्रिजिदेंट यॉट भी अब आगे बढ़ता हुआ और अब आप देख रहे हैं परेड ओफ सेल्स जहां पे रंग पे रंग के पोथ राश्पती महोदे को सलामी देने को तत पर तयार जो सागर के रंगों के साथ आसमान के रंगों के सा जहां सतमा रंगों के साथ महुट परेड ऑसेल्स होनरत प्राइब हुन नगूर्ग कर दूवता है नग प्राइब कोई हैं लिए नगर हैं निकyty insistHS बूद भाल नगर्यों। daí ने के दिद्ध लेई और टू XL. इस रह्रियों आ डर्यो कि अट Dolॉ 00 difficile Indian coastlines and can be gracefully seen embracing the waves on the horizon. स्क्रीन्स पर पहुंचता हुआ दूर दर्शन के कैमरास के माध्यम से जिने विशेश तोर पर संयोजित किया गया है अलग-अलग जगों पर अलग-अलग पोतों पर और इस समय जो प्रश्टभूमे में हमें जो नावे नजर आ रही थी कुछ देर पहले वो नौकाएं ऐसी हैं जो कि समुद्र की लहरों पर हजारों किलोमीटर के रास्ते तैग कर चुकी है और उनी में शामिल है मादेई जिसने वर्ष 2010 में कैप्टन दिलीब डोंडे और 2013 में कमांडर अभिलाश टॉमी के साथ एकल परिचालन सागर परिक्रमा की है 2011, 2014 और 2017 में केप्टन से रियो डिजनेरो में भी इन नौकाओं की हिस्सेदारी रही है और साथ ही नौका है तारिनी जिसने जो अभी यहां पर मौझूद है सेल बोर्ट के साथ 2017 में सभी महिला अधिकारियों के दल ने वैश्विक नाविक सागर परिक्रमा का परिचालन कि दिया था तो ना केवल जंगी जहाज हैं ना केवल जहाजरानी निगम के जहाज हैं बलकि वो नौकाएं भी हैं जो समुद्र का पूरी दुनिया में चक्कर लगा चुकी हैं और जिनोंने साहस और संकल्प की अनोखी मिसाल पेश की है प्रेजिडेंट यॉट आएदे सुबितरा आगे बढ़ता हुआ और अब पहले लेक के निरीशन के बाद समीख्षा के बाद अब दूसरे कॉलम की और रश्पती का बेड़ा रश्पती यॉट बढ़ चुका है जहां पे हमें तमाम शमताओं के साथ मौजूद हमारे पास पास जस तरह से लगतार हम तस्वीरे दिखा रहे हैं विशाका पट्रम का ये किनारा बंगाल की खाड़ी की ये गहराईयां और अब हम देख रहे हैं कि जो तीवर हमलावर पोत है वो रश्पती यॉट के सामने से आगे बढ़ते हुए एक तरह से तमाम जो पोतियां होती है उसका भी जाइजा लेते हैं ये हमलावर पोत और किसी भी अचानक पैदा होने वाली परस्थतियों के लिए तयार रहते हैं दुटे विए प्रवार के सागते हैं तो अझालों विघ मेच्ट अवरण हेसर आरी उड़ी उससके रूछ तो तो पना ध्या, इड कर्वै कर्यान। च monsieur च्ट Meinung हि हम पुमार्य थाफись ल rock the you boys the challenges of implement weather conditions the roaring waters of Indian Ocean the sailboats have a traversed the vast Indian coastlines and now on this occasion the 12th President's fleet review we can see how they are gracefully maneuvering and embracing the waves on the horizon यह तस्वीरें आप विशाका पट्टम के उन किनारों की तरफ मुझे लगता आरके 20 से यह तस्वीरे आ रही हैं जहां भी तमाम जो आम लोग हैं वो भी मौझूद हैं और इन जहाजों और इन तमाम परिस्ततियों का इन तमाम रुमान्चक दिर्श्टों का आनंद लेने के वहां पर आ रहे हैं और यह आप देख रहे हैं एक ऐसी तस्वीर जो दिखाती है कि जो चार कॉलम में जो मौझूद हैं वो जहाज तमाम और यह विहंगम द्रश्य हेलिकॉप्टर से ली गई यह तस्वीरें सीधे आप तक पहुँच रही हैं और बहत चुनाउती पूर ह होता है इस तरह की तस्वीरें लेना और उनको सीधे आपके घरों तक तेलेविजन तक पहुचाना सकल और यह विशेश विवस्था दूरदर्शन ने की हैं और यह आप देख सकते हैं वो तमाम जहाज जो वहां पर खड़े हैं और मुझे याद आता है साल 2016 में जो इंटर प्रिजन यौर से तस्वीरें राश्पती महादे सलामी का जवाब देते हुए अभी बादन सुईकार करते हुए INS Gharial, that's the first ship of the third column on your screens viewers, INS Gharial, perit number, Lima 23, which is another landing ship tank, large and based at Vishakapatnam. About INS Gharial, they say it's a Mugga class ship built in HSL Vishakapatnam and has recently undergone a significant capability upgradation with induction of portable containerized medical facility. INS Gharial is commanded by Commander M. Srijit Menon. Viewers on your screen, the second leg underway and this is the first ship of the third column. बारवां President Fleet Review और नियमेत अंतराल पर आप तक जो तस्वीरें पहुच रही हैं, दूर दर्शन के कैमरास के माध्यम से, वो कई मरतबा, हेलिकॉप्टर से भी शॉट्स आप तक पहुचाए जा रहे हैं, ताकि जो समुद्र की विशालता और उसकी असीमित विस्तार है, उस से कुछ देर पहले हमने देखा, तीसरी पंक्ति का पहला पोथ, आइनस घडियाल, प्रिस्डेंट यॉट्ट जिसके सामने से गुजरा है, विशाका पट्नम में इस्थित ये एक लैंडिंग शिप टैंक है, और मगर शेनी का पोथ है, जिसके कमांड समाली थी, कमांडर M. शिजीत मेनने, बहुत ही आकरशक द्रिश है, बिलकुल यान के पोथ के सामने से जो लिया जा रहा है, और प्रश्ट भूमे में आप देख सकते हैं, छित्राय हुए से जो पोथ हैं, अपने स्थान पर निर्दिष्ठ स्थानों पर स्थापित रहते हैं, और जो रफ्तार ह इन फोतों की, वो आम तोर पर जो हम वाहन चलते हुए देखते हैं, या वाई विचरन करते हुए वाईयानों को देखते हैं, उनकी तुलना में बहुत कम होती है, लेकिन बहुत सधे हुए अंदाज में ये आगे बढ़ते हैं, प्रेसिजेंट यॉट पर माननी प्रथम महिला, श्रीमती सविता कोविंद, रक्षा मंत्री श्री राजनात सिंग और आंद्रप्रदेश के राजिपाल, बिश्व भूशन, हरी चंदन भी प्रथम पंक्ति में उपस्थित, सेर्मोनियल अंदाज में राष्टपती महोदे को तीन जय के साथ सलामी दी जात जो अपनी शेणी का पहला पोत है, अब तट ये गश्टी पोतों को आमतोर पर बंदर कहा के रक्षा, अब तट ये स्वरक्षा और दूसरे आर्थिक शेत्र के गश्टी के लिए पहनात प्रथा है, आइनेस सुकन्या के कमान अधिकानी ही, कमानडर अमित कुमार और आइन को भी स्वरक्षत रखता है, हम जानते हैं हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और जो अरब सागर हैं, ये वोग शेत्रे हैं, जहां पे पूरी दुनिया का जो व्यपार है, उसका 40 फीसद से जादा इनी शेत्रों से गुजरता है, तो सकल देखें कि जो आर्थिक, जो हम हमारी पूरी विकास यात्रा है, उसमें नौसेना की एक प्रमुक भूमिका है, और नौसेना न सर्फ दुश्मनों से हमारे देश को सुरक्षत रखता है, बलकि हमारे आर्थिक हितों को भी लगातार बनाता है, और नई भूमिकाओं में नौसेना की भूमिकाओं में अब ये भी शामिल है कि जस तरह से जो विश्व की दूसरी नौसे नाएं हैं उसके साथ सम्मंधों को आगे बढ़ाना क्योंकि अभी कुछ दिनों पाद ही हम देखेंगे मिलन एक्ससाइज जो बहुत आश्य है इक्ससाइज है तेसल इसका उदेशी होता है तमाग दूसरे देश झाल if आख अ सुझ माद थम्यान एंद च यॉ शिजड़ दे कोुछ आटीम पाद it's the anti-submarine warfare covet and has not only been made in India that's one of the most significant features made in India INS Kamrota it has also been designed by naval designers INS Kamrota on your screens viewers is commanded by commander Kapil Mohan Sati INS Kamrota नौसेना डिजाइन वो द्वारा डिजाइन किया गया आत्म निर्भर भारत की पता का लहराता INS Kamrota बंडो बिरोधी कावेट नकेवल भारत में बनाया गया है बलकि दिजाइन भी किया गया और तस्वीरे सीधे आप INS Kamrota से लेख रही है जहां पे अमारे कैमरा इंस्टॉल किये गए हैं INS Kamrota की गमाना दिकारी हैं कमांजर Kapil Mohan Sati रश्पति महोदे ने स्मार्ट सलूट का जवाब दिया और INS Kamrota Penit No. PAPA 28 खास बात यह है कि पंडुबी रोधी ओपरेश्णों में इसका बहत महतोपूर्ण इस्तमाल होता है पंडुबियां जो समंदर की गहराई में ओपरेट करती हैं और दुश्मन के बहत नजदीक तक पहुँच जाती हैं ऐसे में एक बहत चुनोंती पूर्ण होता है जब नौसे न न सर्फ उसकी पहचान करे बलकि उसे निश्क्रिय करे और INS Kamrota ने इसमें महारत हासिल की है नेक्स्ट और यूर स्क्रीन आफर आयनेस कमूरता इस आयनेस कदमत आयनेस कदमत पैरेट नमबर पापा टू नाइन गारण रिच शिप बिल्डर्स और इंजिनियस द्वारा निर्वित पंडुबी रोधी युद्धक्स Stealth Covet के कमान अधिकानी हैं, Commander Anurag Raghav Commander Anurag Raghav, Commanding INS Kadmat, Penit No. Papa 29 Again, INS Kadmat is an Anti-Submarine Warfare Sleet Covet and INS Kadmat was built by Garden Ridge Shipbuilders and Engineers Commanding Officer Commander Anurag Raghav Captain Shyam Kumar इशफिसे यह बिंस्ट थे अम्पिविया वाफ पर चापब्लिश याफ फिस इन नवी इन खर्याल केस्री थैडि ऑर्रफ क्पेट अफ इन डिए झावर्ती बेंड वावर्ती इन डिए इन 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 in progress and the president is returning the salute helicopter से लिए जा रहे हैं शौट्स नियमत अंतराज पर आप तक पहुंच रहे हैं President Yacht 12 President Review का सिल्सरा आगे बढ़ाते हुए अपसे कुछ ही क्षणों पहले हमने देखा कमोर्ता शेनी का भारती नौसेना पोथ का वरती कार्बन कंपोजिट फाइबर सुपर स्ट्रक्चर से निर्मित यह जहाज इसकी स्टेल्थ शक्ति को बढ़ाता है माननी राश्पती शीरामनात कोविंद स्मार्ट सल्यूट का जवाब देते हुए शान से आगे बढ़ता हुआ समुद्र की लहरों को चीरता हुआ प्रेसिदेंट यौर्ट प्रेसिदेंचिल कॉलम जिसमें आयनस सुमित्रा आयनस सुमेधा और आयनस सावित्री शामिल और साथी आगे टी-39 और टी-40 तीन हम्रा पर ती व्रहम्लावर पोथ आयनस तीर आउसेना की पहली जरूरत है और ये कारे पहला प्रेसिक्शन स्कॉर्डन के कैड़िट प्रेसिक्शन पोतों द्वारा पूरा किया जाता है मजगाउं डॉक्स लिमिटेड मॉंबई द्वारा निर्मित है आयनस तीर जिसके कमान अधिकारी है कैफटन आफताब एहमद खा आयनस तीर पैनट आलफाइछ श्यूर्ण बैन आफएट श्यूर्स तॉक्ष्ण तवार उन्स तीर जिसके कैफटन अधुश्ण तव्ट जिसके सेट धन दन 9 million in his promised up next on your screen is next in column Bennett number 4th strot 31 now this is the first of the brahamputra class frigates viewers and this team powered frigate was being indigenously built as part of the Project 16A and is commanded by Captain Venkatesh R. Ayer. एक बहुत ही रोमांच कारी अवसर है जब किसी भी पोट के सामने से प्रिस्टेंट क्योट गुजर रहा है तो जो गैडट्स मौजूद है उनकी नसों में रत्त का संशार तीवर हो जाता है और इसी दिन की उनको शायद रतीक्षा रहती है जब वो देश के सशस्त्र सेनाओ कि कमांडर के सबक्ष अपने कौशल का प्रदर्शन करें और वही हम दूरदर्शन के कैमरास के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं बारवें प्रेसिदेंट फ्लीट रिव्यू के अंतरगर्ट और दर्शक इस बात की भी गवाह बन रहे हैं शिविन जी कि किस तरह से ज और भारत में निर्बान की प्रक्रिया लगता तेज होती जा रही है और इसलिए आज का ये फ्लीट रिव्यू इतिहास में दर्ज होता जा रहा है और अब आपके सामने आइनस शक्ती आइनस शक्ती पैनित नंबर आलफा 5-7 व्यूवर्स इस अप्लीट रिप्लेश्में यरी लृत व्यूवर् फ्लीट रिप्लिश्में तांकर तांध लीट सुपट शक्ती आजकी अनस स्थीरे एनस स्क्ती इलाफिसियत व़ीन शक्ती एनस शक्ती मैं आपके सामने जाइनसंट एनिव्यूर्स चैनल। जब अपनिठ आपोगल अशश्यू शक्ती कैन प्यूव अजय करिण कर दोदो कर दोर्ट के व्युव के रहे नहीं कर दोद दोदोर के लिए पाव लिए सिप्टाइख जरुथिर एक रिजिए राप प्रविज़ पहले कर दोक हुषिस्यव किरू यूर में अच्छिन एचिकति है। आएनेस शक्ति बिस्टेन जॉट उसके सामने से बिज़ता हुआ बहुत मिका वारा पोत है ये जो समुद्र में पोतों को इधन उसके लाबा गोला बारूद कल पुर्जे और अन्य चीजों की आपूर्ति करता है जिससे अन्य पोत समुद्र में लंबे समय तक तैनात रह सकत हैं और आएनेस शक्ति के कमान अधिकारी थे कैप्टन सचिन विजेशिंदे किसी भी जहाज के पोत के कप्तान के लिए ये एक अवस्मरणी अवसर है जब सशस्त्र सेनाओं के सुप्रीम कमांडर देश के राश्ट्रपती शीरामनात कोविंद उसके सामने से गुजर रहे हैं और वो उन्हें तीन जय के साथ अपना अभिवादन कर रहे हैं और अब बारी है सर्च एन रेस्क्यू डेमो ऑपरेशन्स की जहां पर देश के एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर कॉमबेट जंप का प्रदर्शन करेंगे राहत और बचाव कारियों का अवलुकन पर महजूद माननी राश्पती शी रामनात कोविंद तो यह इस बात क्यों इशारा करता है कि हमारे जहाज ना केवल जंग में सबसे आगे रहते हैं बलकि आपदा और राहतकारियों में भी उनकी महत्वण भूमिका होती है यह सर्च एन रेस्क्यू डेमो एक और आयाम न अड्वांस लाइट हेलिकॉप्टर के द्वारा रेस्क्यू ड्राइवर सोंगे, कॉम्बेट जंप सोंगे और इसमें इस मन्यूवर को तक्नीकी तौर पे कहें तो 10-10 टेक्निक्स कहा जाता है जहां अड्वांस लाइट हेलिकॉप्टर जलस्तर से सर्फ 10 फीट की उचाई पर उड़ते हैं और इसमें बचाव गोता खोरों को शत्रों में भी तीजी से तैनात करने के लिए इस तक्नीक का उप्यों किया जाता है इसमें आप देखेंगे एक व्यक्ति जो समंदर की गहराईयों में है जो खत्रे का संकेद भेशता है ये जो आप नारंगी रंग की जो आप धुएं देख धुआ देख रहे हैं ये संकेत है कि यहां पर वो व्यक्ति है जिसका बचाव करना है और उसके बाद अड़ांस लाइट हेलिकॉप्टर वहां पहुंचेगा और अपनी तक्नीक का इस्तमाल करते हुए स्वरक्षित पानी से उसे निकालेगा वेरिगे तो देरिंड रेकु दिए ओवर स्वर कि यह रेकुटेश रेक्राव्स इंच ते ट्राव प्र वेडा श्राइट याड-व्या याट बिया और एक्राव कि रोच्वे यह रिए खिर्यु भाष्वे ट्म्रिए और श्रावरा घर्च तर्ष्वे उसे कि ऱ से लिए is the combat jumps from the Advanced Light Helicopter. Aircraft carrying out a special manoeuvring act called 10-10 method of deploying rescue divers. The basket allows even an untrained survivor to climb easily. And Shivendra, imagine being stuck in flood as I also get in our fellow commentator, Captain Shyam Kumar. In a situation, Captain Kumar, flood with water levels, swelling ore around you, this is how the civilians could be saved and are saved. Yes, Sakhal, this is very, very... The guardians here are our sailors. Very, very critical for the naval operations. Nostalgic moment for me as of now, as the search and rescue demonstration is in progress. There is a fleet air arm. The helicopters are composite part of the fleet air arm and the naval aviation, the third dimension of the Indian Navy, is displaying its operational capability through search and rescue operations. This is available mainly for searching a survivor at sea because as you realized, the smoke, orange smoke, was actually giving the indication of the survivor's presence because searching at sea is a very difficult task. And demonstration of rescuing through basket allows the survivor to be safe and anybody, a civilian also could be safely lifted. And now we're just... The survivor is a very difficult task. It's a very difficult task. को जेलते हैं और ऐसे में इस तरह की ऑपरेशन्स और उसमें सटीकता प्रवीनता बेहद महतुपुन हो जाती है और हमने उसी बात के अभी हम गवाह बने किस तरह से अडवांस लाइट हेलिकोप्टर ने सर्वाइवर्स को आसानी से बचा लिया और इस पूरे ऑपरेशन में इस बात की खासकर ध्यान रखा जाता है कि कैसे जो अप्रशेक्षित जो सर्वाइवर है यानि जिसे किसी भी तरह की जानकारी नहीं है कोई आम सिविलियन है वो भी इसका गवाह बन सके उसका लाभ प्राप्त कर सके 1.S. विशाकपतनम 3rd Leg 1st Ship 1st Ship 1st Ship 1st Ship 1st Ship 1st Ship 4th Column 4th Penit Number Delta 66 is INS. विशाकपतनम. A stellar example, viewers of India's indigenous shipbuilding prowess. It is the latest destroyer to be commissioned into Indian Navy. It also houses state-of-the-art नेवल आवमेंट एंस इनस विशाक पत्नम on your screens इनस विशाक पत्नम is commanded by Captain Birendra Singh Bains विशिष्ट सेवा मेरल and he is also the flagship of the chief of the naval staff Admiral R. Hari Kumar, Param विशिष्ष्ट सेवा मेरल, अदिव विशिष्ष्ट सेवा मेरल, विशिष्ष्ट सेवा मेरल, A.D.C. इस इन्योट हम सुन सकते हैं सामने से गुजर रहा है आईनस विशाका पत्नम के तीन जै का उद्गोश करते हुए कैड़िट्स टेक पर जहास के मौजूद भरती नौसेना के अत्या धुनिक नौसेना आयोद और सिंसर्स में शामिल होने वाला यह नमीन तम डेस्ट्रॉयर है आईनस विशाका पत्नम जिसके कमान अधिकारी है कैप्टन विरेन सिंग बैस और यह नौसेना ध्यक्ष एड्मिरल आर हरीकुमार A.D.C. का ध्वजपोत है तो बहुत ही गौरोब Ayavnosat किसी भी नौसेना के अधिकारी के लिए किसी भी सेलर के लिए किसी भी उस व्यक्ति के लिए जो भारती नौसेना की गौरोब शाली परमपरा से प्रत्यक्ष और परोग्ष रूप से जुडआ हुआ है और हम इस समय देख रहे हैं, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, पिरियोडिक इंटरवल पर, परमपरागर तोर पर हम जो हेलिकॉप्टर से शॉट हैं, वो भी आप तक पहुचा रहे हैं, और अब प्रेसिडेंट यॉट के सामने, आयनस चन्नई, जो की कोलकता श्रेण का दिस्ट्रॉयर है, और स्वदेशी रूप से मजगाउं डॉक्ट लिमिटेद मुंबई में इसे बनाया गया है, आत्निरभरता का सुंदर प्रतीक, भारती नौसेन आपोच चन्नई के कमान इदकारी, कैप्टन अमित कुमार सिंग, और आज ये वाइस अड्मिरल अजें ुध कारी रूफ का मेंगाउ हैकीा और आज sevent ली गाहै, और आधर नुप के मूंदेश का बिegनाई। dual.o एच्छ कारी के शयए से मजगाउं और फिशुद्रान इंजी ऑश्ति आम्निरभरता ओल फिवी कि ठ्परता के कि बनाश स्व इनाष चार्ण पक्तिनेट सीवर निए अटिर उन्गेश ख्रणावा है टोड़ी जब तेन भीट आटिपिटनेट सीनेट्सेड ओ आध्योड ग्रेसिप्तितफनर था सिवा मेरल ट्र। सब बंगाल की खाड़ी का ये विहंगम दर्श्य नीला समंदर लेकिन जितना विहंगम दर्श्य उतना ही चुनोती पूर और अब आपके टेलेविजन स्क्रीन पर आइनस दिली पूरी तरह से स्वदेश में डिजाइन किया हुआ भारत में निर्वित पहला डिस्ट्रॉयर पोत था पैनल डिल्टा 6-1 आइनस डेली अब हमारे टेलेविजन स्क्रीन पर आइनस डेली के कमान अधिकारी हैं कैप्टन गौरव महता और आज लिफ्टियों जर्नल अजय सिंग अती विशिश्य सेवा मिडल कमांडर इंचीफ अंडबान और निकुबार कमान का ध्वज पोत है यह और हम जानते हैं नौसेना के कई कमान हैं जिसमें पूर्वी कमान, पश्चमी कमान, दक्ष्णी कमान और अंडबान निकुबार कमान और आइनस डिली आज लेफ्टियों जर्नल अजय सिंग अती विशिश्य सेवा मिडल कमांडर इंचीफ अंडबान और निकु जर्कार किया, जवाब दिया और तीन जाय के साफ रश्ट्पति महदे का स्मात सलोट, आईनस डेली Inaas Derek Idh區 with pennant number delta 61 हुज ποशverty CET भ cyn victor was the first destroyer to be entirely designed from scratch and built in India another Made in India vessel infamous deli has recently undergone a major weapon and sensor upgradation which adds more teeth to her overall combat capabilities or combat potential our cameras are also प्रिस्टिश्टु गूर्म नच्च फासस केसे सोर्ध इस फुर्म जए Pack at static display reviewed by the President and in the third column now we are witnessing the last 11 ships anchored for the President's review Indian tri-color fluttering high leading from the front Presidential Yacht INS Sumitra on your screen पूरी तरीके से मुस्तैद और सुसजित पोत जिसके शंकला में President Yacht के सामने से INS शिवालिक पिनिट संक्या फॉक्स टॉट चार साथ परियोजना सत्रा का हिस्सा है ये स्वदेशी रूप से बनाया गया पहला पोत और मजगाओं डॉक्स लिमेटेड में निर्वित स्ट्रिल्थ फ्रिगेट का नाम इन पोतों के नाम परवच शंकलाओं के नाम पर रखे गए हैं INS शिवालिक की कमान अधिकारी है Captain Saurab Thakur और आज ये 62 अपरेल विश्वजीर दासकुप्ता अथी विश्वा मेडल युद्विश्वा मेडल विश्वा मेडल पूर्वी नोसेना कमान के फ्लैग आफिसर कमान अधिके अचीफ का फ्लैक शिप है आइनेश शिवालिक और खास बात आइनेश शिवालिक की ये है कि ना सिर्फ ये मजगाओं डॉक लिमिटेट मुंबई में इसे स्वादेशी रूप से बनाया गया है बलकि इसकी स्टील्थ शमता है ये स्टील्थ फ्रिगेट है खास पत ये है स्टील्थ ऐसी तकनीक होती है जो दुश्मन के रडार से दुश्मन की नजरों से बचते योजना 17 पर योजना 17 के तहट बनाये गया है और भारत अब उन देशों में शुमार है जो अपनी नौसेनाओं में जंगी जहाजों का खुद डिजाइन तयार कर रहा है उसका निर्बान कर रहा है और अब हम उस स्तर पर भी पहुँच रहे हैं जहां हमारी नौसेना लग लग हैं उसका भी निर्बान कर रही है और अब आपके टेलिविजन स्क्रीन पर आइनस सत्पुरा पेनट संख्या फॉक्स रॉट चार आठ ये पोथ तीन आयामों में खत्रों से निपटने में सख्षम यानि हवा सतह और उपसता और नवीमतम हत्यारों सेंसरों और प्रिष्ट सेबा मेडल नौसेना मेडल तक्षिन नौसेना कमान के फ्लाइग ऑफिसर कमांडर निंचीफ का थवज पोथ है on your screens right now INS Sumitra the presidential yacht commanded by commander Ashish Mittal INS Sumedha commanded by commander Sumit Malik and INS Savitri by commander N Robbie Singh and a while back we also saw the second of the three sleet frigates INS Satpura with pennant number Foxtrot 48 the mighty prowess of India's maritime strategic significance on display for the world to watch this of course is an integral part of India's growth story globally the ships are capable of handling threats in all three dimensions and specially talking about INS Satpura three dimensions meaning air surface and subsurface and they're also fitted with latest weaponry latest sensors and combat management systems INS Satpura viewers is commanded by captain Saket Khanna and today is the flagship of the flag officer commanding in chief Southern Naval Command Vice Admiral Mark Rand Hampioli Adi Vishisht Seva medal now Sena medal बारवां President Fleet Review जिसका आयोजन हो रहा है नौसेना की पूर्वी कमान के मुख्याले शहर विशाका पत्नम में President Yacht अब INS सहियाद्री के सामने से गुजरता हुआ Penet No. Fox Trot 49, भारती नौसेना पोट सहियाद्री पोटों के रडार और थर्मल सिगनेचर्स को कम करते दुश्पन द्वारा पता लगाने से बचने के लिए बनाया गया है और इसके सफल डिजाइन के कारण भारती नौसेना द्वारा इसी स्ट्रेणी में साथ और पोटों को भी बनाया गया है आइने सेयाद्री के कमान अधिकारी हैं कमांडर मंजीत मोजेस थॉमस और आज ये रियर अड्मिरल संजे भला नौसेना मेदल ध्वज अधिकारी पूरवी बेडे का ध्वज पोत है Penit No. Foxtrot 49, INS Sayadari Designed to avoid detection by the enemy by reducing the ship's radar and thermal signatures Some spectacular visuals brought to you live and exclusive from the Bay of Bengal DD Cameras manned by helicopters and as we stay with the INS Sayadari INS Sayadari is commanded by Captain Manjeet Moses Thomas and today is also the flagship of the flag officer commanding Eastern Fleet Rear Admiral Sanjay Bhalla, Nausena Madal और मनभावन द्रिश्य और इन मनभावन द्रिश्यों के पीछे उन चिनोतियों को भी रेखांकित करना बेहद महतुपून सकल एक बाद एक जो जंगी जहाज हैं वो President Yacht के सामने आते जा रहे हैं और देश की सशस्त्र सेनाओं के सर्वोची कमांडर राशपती शीरामनात कोविंद Smart Salute का जवाब देते हुए पुरियूत कंठा के साथ अवलोकन करते हुए देश के नौसेना की स्तामरिक शक्तिका जिसमें भारती नौसेना भारती तटरक शकबल भारती जहाजरानी निगम और इसके अलावा अन्य जो संस्ताएं हैं उनके पोत भी शामिल उनके जहाज भी शामिल साथ ही पृत्वी विज्ञान मंत्राले का सागर अन्वेशिका भी आज के इस प्रेसिडेंट फ्लीट रिव्यू का हिस्सा बना है और समुद्र की ये बलखाती लहरें जिन पर विचरन करते नजर आ रहे हैं देश के पहरेदार के रूप में मौजूद बंगाल की खाड़ पैनेट टंबर फॉक्स.45 तलवां शेनी स्टिल्थ फ्रिगेट का पहला पूत है कई प्रकार के हत्यारों और सेंसर्स के साथ खतरों का मुकाबला करने में सक्षम फ्रिगेट एकिकरित कामवो 31 एर अरली वर्निंग हेलिकॉप्टर या कामव 28 एंटी सब्मरीन हेलिकॉप् सेना नौसेना मेडल फ्लैग ऑफिसर कमांड निंग पश्मी बेडे का ध्वजपोत है। आयनिस्थेग इस कमांड़े केप्टन सुमीत सिंग सोरी वी एसम और तोड़े इस दी फ्लैग शिप फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग वेस्टर्न फ्लीट रेर अर्मिरल समीर सक्सेना नौसेना मेडल वाइवस नौसेना को तीन आयामी या कहें त्री आयामी सेना के अंग के तोर पे जाना जाता है और इसका मतलब अगर साधारन शब्दों में समझें तो नौसेना एक ऐसे सैन्ने बल है जो नसर्फ समंदर की सतह पर अपने ऑपरेशन्स अपनी शमताओं को अंजाम देती है बलकि समंदर के अंदर पंडुबियों के माध्यम से और तमाम दूसरे उपकरणों के जरिये भी दुश्मन पर निगाह रखती है दुश्मन पे हमला करने की शमता रखती है नौसेना का तीसरा आयाम समंदर के उपर फैले फैला वो आसमान है जहां वो अपने लड़ाकु जहाजों के जरिये तोही विमानों के जरिये और अब आपके टेलिविजन स्क्रीन पर आयनेस राणा पेनेटरंबर डिल्टा फाइब टू ये एक निर्देशित मिसाइल डिस्ट्रॉयर है आयनेस राणा भाती नौसेना का सबसे पुराने सर्विस डिस्ट्रॉयर पोतों म मितलब ये विद्वन्सक के तौर पे इसे विद्वन्सक की श्रीणी में हैं, दुश्मन पे हमला करने में सक्षम, निर्देशित मिसाइल, गाइड़ मिसाइल से लास, यानि दुश्मन को पलक जपकाने का मौका दिये बगार, दुश्मन को नस्ते नाबूत करने के शमता सबसे पुराने सर्विं दिस्ट्रोयर पोतो में से एक. Very true Sakal, naming of ships have been an old tradition, you have today witnessed Kesari, Gharial and then you have witnessed Jyoti, you have the tankers like Aditya, Shakti, these are all support ships or force multiplier for the logistic support, fueling of the ships. Similarly, Rana, Ranjit, Rajput, Ranvijay, Ranvir, thematic names of the warships. Mountain ranges such as you saw today, Satpuda, Sayadri, Shivalik, and earlier we had Dunagiri, Himgiri, Nilgiri, Udaygiri. These are the warships, Kamurta, Kachal, and island names. The navy has been giving names to the warships regarding traditions, customs, and the places of interest, Vishakapatnam, Delhi, Chennai, such names actually give regards to and recognize the major port cities or the different cities of the country. So the navy has the tradition of naming ships on such various names, themes, locations, and islands. तो भारती नौसेना द्वारा अपने जो जहाज हैं, जंगी जहाज हैं, या जो पोत हैं, उनको उनके नामकरण की जो गौरवशाली परमपरा है, और उसमें जो चीजें समाहित हैं, उनके बारे में बाचीत कर रहे थे हमारे सहयोगी, कैप्टन शाम कुमार, और आप देख सकते हैं कि जो प्रेसिडेंट फ्लीट रिव्यू में जहाज, एक के बाद एक प्रेसिडेंट यॉट जिन के सामने से गुजर रहा है, उन में से कुछ जहाजों पर दूरदर्शन ने खासतोर पर कैमराज इंस्टॉल किये हैं, ताकि ना केवल प्रेसिडेंट यॉट से, बलकि उन जहाजों से भी आप तक दृश्य पहुँच सकें, अगली पंक्तिका अंतिम पोध भारती नौसेना पोध जलाश्व है, पैनेट नमबर लीमा फोर वन के साथ आगे बढ़ता हुआ, जलाश्व एक लेंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक है, जिसका उपयोग समुद्री संचालन के लिए किया जाता है, और खास बात, कोविट महामारी के दौरान ये जहाज रहत और बचाव कारियों में प्रशन सनिय भूमिका के लिए सर आहा गया है, भारती नौसेना पोच जलाश्व के कमान अधिकारी है, कैप्टन पी एसस उदे किरन, मिशन सागर और ऑप्रेशन समुद्र से तुमें इसकी महत्पूर्ण भूमिका रही है, इन्स जलाश्वर है तीएो प्रिंच जलाश्वर जलाश्वर हैं तेगर सिकीडि आपतक के सिद्डियर हैं, ब comments एई • इन फीमेरारिक त।स्थिं pandemic across the country as also part of the mission Sagar and operation Samudra Setu which went beyond our national boundaries. INS Jalashwa on your screens commanded by Captain PSS Udaykiran. आईनस सुमित्रा और आईनस सुमेधा आज और आईनस सावित्री आज प्रेजिड़न के जहाजों की पंक्ति का कॉलम का हिस्सा और ये तुछ तस्वीरें आईनस जलाशर से आप तक पहुँच रही है जहां विशेश तोर पर दूरदर्शन ने कैमरेों की तैनाती की है और राश्टपती महोदे को तीन जय की सलामी बहुत खास मौका उन नौस्तैनिकों के लिए भी जिन्हें इस पूरी कवायत में हिस्ता लेने का मौका मिला फ्लीट रिव्यू का हिस्ता बनने का मौका बिला बहुत गौरों मैक्षन राश्टपती महोदे सैनने बलों के सरवोच्च कमांडर आज सौयम यहां उपस्तित बंगाल की खाड़ी में और ये मौका पूरे अगर नौस्तैनिक इतहास में देखें तो सर्फ बारहवा मौका और विशा का पट्टनम में इस बंगाल की खाड़ी के तट पर तीसरा मौका पिछले बार दोहजार सोलह में अंक्रास से प्लीट जिव्यू में वोगा बिला था जब तक काली रश्रपती बना मुखाजी इसना बने थे और अब हॉक टेमो ये तस्वीर हैं आप तक पहुंचते हुए दो हॉक्स विबान आपके स्थामने होंगे वाइपर फॉर्मेशन में कि अगुंच तक क्वेस्थिए क्रिमी और दोच प्रॉब टेजल में अवाज्य को ये ख合 पॉर्मान का पहुंच ऑल्रॉद है कर दो कर दो